Audit Sampling बहुत ही प्यारा छोटा सा चैप्टर है Audit Sampling. इसको सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा, ध्यान से सुनिएगा, फिर बुक पे चलेंगे। <clears throat> आज हमने चैप्टर 4 स्टार्ट किया था, उसकी शुरुआत ही मैंने बेसिक से स्टार्ट की थी कि हमें रिवेन्यू का Audit करना है। ध्यान से सुनना, ठीक है। हमको रिवेन्यू का Audit करना है, हम 100% टेस्टिंग, इसीलिए हमें क्या करनी पड़ेगी, सैंपलिंग करनी पड़ेगी। फिर आपने कहा सर सैंपलिंग करने के लिए रोमम चाहिए, मटेरियलिटी चाहिए, ये सारा डिस्कशन किया था। मतलब आपके दिमाग में ये तो बड़ा क्लियर है कि हमें हमारा Audit करने के लिए क्या करनी पड़ेगी, सैंपलिंग करनी पड़ेगी। आप सैंपलिंग दो चीजों की करते हो, दो जगह सैंपलिंग करते हैं हम, कहां कहां, एक टीओसी के लिए टेस्ट ऑफ, एक टीओडी के लिए टेस्ट ऑफ डिटेल। मैंने आपको टीओडी की सैंपलिंग तो बता दी कि भाई सिस्टम में ऐसे ऐसे डेटा जाएगा, रोमम जाएगा, मटेरियलिटी जाएगा, बाद में सैंपल निकल जाएंगे, अजर्शन की। मैंने आपको टीओसी की चेकिंग सैंपलिंग बताई कैसे होती है, आपको पता है किसी को? देखो टीओसी की सैंपलिंग कैसे होती है बेटा जी, आपको देखना पड़ता है कि नेचर ऑफ कंट्रोल क्या है। क्या वो आप लोगों ने ईआईएस में, या अगर आपको थोड़ा बहुत ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट अगर Audit का याद है तो आपको पता होगा, आपको कंट्रोल का नेचर देखना होता है। क्या आपका कंट्रोल एक ऑटोमेटेड कंट्रोल है या मैनुअल कंट्रोल है या ऑटोमेटेड विद मैनुअल कंट्रोल है। फिर उसके बाद आता है उसकी फ्रीक्वेंसी, क्या वो एक रेकरिंग कंट्रोल है, क्या वो एक वीकली कंट्रोल है, बाई वीकली कंट्रोल है, मंथली कंट्रोल है, क्वार्टरली कंट्रोल है, सिक्स मंथली कंट्रोल है या फिर ईयरली कंट्रोल है। On the basis of nature and frequency हम उसके सैंपल निकालते हैं। एक जनरल रूल है, जनरल रूल कि अगर आपका रेकरिंग कंट्रोल है तो हम 25 सैंपल लेते हैं किसी भी एरिया के टीओसी के लिए, 25 सैंपल, सब सही निकल जाए अच्छी बात है, एक सैंपल फेल हो जाए 15 और लेने पड़ते हैं। ऐसी पूरी गाइडेंस है जो आप बोल रहे थे। तो उसके हिसाब से हम टीओसी के सैंपल निकालते हैं। टीओसी के अंदर एक अजर्शन आती है, कॉन्टिन्यूटी आती है ना, ICAI ने आपके सिलेबस से एक स्टैंडर्ड रिमूव कर दिया एस ए 330, हालांकि क्लास में हम कवर करते हैं, उसके अंदर ये बात लिखी भी गई है कि जब हम टीओसी के सैंपल निकालते हैं तो हमें मेक श्योर करना होता है कि हम 12 महीने में से सैंपल निकालें, क्योंकि अगर मैंने 12 महीने में से सैंपल नहीं निकाले ना, मैं एक अजर्शन पे कंफर्ट नहीं ले पाऊंगा। कौन सी अजर्शन? कॉन्टिन्यूटी। तो इसीलिए कभी-कभी हम इंटरिम जो Audit करते हैं 9 मंथ के बाद, तो अगर मैंने 9 मंथ तक का टीओसी कर लिया और अब फिर आप ईयर एंड के बाद आ रहे हो तो आपको बैलेंस 3 महीने का टीओसी करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि हो सकता है उसके बीच में कॉन्टिन्यूटी या कोई दूसरी दिक्कत आई हो, या हो सकता है कंट्रोल भी अपडेट हुआ हो।
तो टीओसी के सैंपल निकालने का भी एक तरीका होता है, टीओडी के सैंपल निकालने के भी अलग अलग तरीके होते हैं। आपकी किताब के अंदर जो तरीके दिए गए हैं ना यार, आप ये समझ लो ये स्मॉल फॉर्म के हिसाब से दिए गए हैं। आज के दिन तो हमने बताया ना हम क्या यूज करते हैं सैंपल निकालने के लिए, टूल्स यूज करते हैं, सॉफ्टवेयर यूज करते हैं। तो जितने भी मेथड्स आप यहां पढ़ने वाले हो ना, अब टूल एक सॉफ्टवेयर है, एक सिस्टम है, वो सिस्टम किस बेस पे काम कर रहा होगा, जिस तरह की उसको इंस्ट्रक्शन दी गई है कॉन्फ़िगरेशन के टाइम पे। तो समझ लो ये जितने भी मेथड्स आप पढ़ने वाले हो कि भाई आप सैंपल निकालना है रैंडम बेसिस पे निकाल लो, ये सारे सिस्टम उस सॉफ्टवेयर के अंदर क्या कर दिए गए हैं, इनबिल्ड कर दिए गए हैं, कॉन्फ़िगर कर दिए गए हैं। मतलब सॉफ्टवेयर सिर्फ एक मेथड पे सैंपलिंग नहीं निकाल रहा, वो रैंडम भी लगा रहा है, इंटरवल भी लगा रहा है, स्ट्रैटिफिकेशन भी कर रहा है, मटेरियलिटी भी फॉलो कर रहा है, रिस्क के हिसाब से क्वांटम भी बढ़ा रहा है। मतलब he is applying so many rules और आपको वो सैंपल निकाल के दे रहा है। फिर ये क्वेश्चन हो सकता है सर उस सैंपल को हम क्यों रिलाई करें, this software are government approved. अब आपकी किताब पे जब आप आओगे तो थोड़ी देर के लिए रियल लाइफ जो मैंने आपको समझाया है उसको साइड में रख के आएंगे। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हम वॉक थ्रू करेंगे, भाई टीओसी के सैंपल होंगे और टीओडी के सैंपल होंगे। आपने वॉक थ्रू में क्या किया था, understanding of process, understanding of risk and understanding of controls. मैंने अंडरस्टैंडिंग ले ली। टीओसी पे जाने से पहले मैं एक चीज चेक करता था बेटा, क्या? डिजाइन ऑफ कंट्रोल, क्या कंट्रोल की डिजाइनिंग ठीक है। फिर मैं आगे बैठता था कि भैया अब इसको मेरे को टेस्ट करना है। इसीलिए सैंपलिंग करने से पहले मुझे देखना पड़ेगा। आपको देखो थोड़ा सा विजुलाइज करो मेरे साथ, हम सैंपलिंग कर रहे हैं, उसका एक ऑब्जेक्टिव है हमारा कि भाई सैंपल निकलेंगे, मैं उनको चेक करूंगा और उससे मेरी कुछ अजर्शन क्या हो जाएंगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। तो भैया सैंपल निकालने से पहले आप ऑडिटर हो, आपको पता होना चाहिए आप किस अजर्शन के लिए सैंपलिंग कर रहे हो। हाँ या ना? आप दिमाग ही नहीं लगा रहे, आप कह रहे हो मैंने सैंपलिंग कर दी, भाई क्यों कर दी, वैल्यूएशन चेक करूंगा। अरे घंटे वैल्यूएशन इससे होना ही नहीं था। तो आपको पता होना चाहिए क्या वैल्यूएशन, उल्टा चल रहा हूं थोड़ा सा, क्या वैल्यूएशन अजर्शन, क्या वैल्यूएशन अजर्शन सैंपलिंग के बेस पे हो भी सकती है या नहीं, पता होना चाहिए या नहीं। तो at the initial stage, first stage, मैं ये देखता हूं एज एन ऑडिटर, क्या मैं इस एरिया में सैंपल डिजाइन करूं भी या ना करूं। समझ आ रही है बात? क्या मेरे को सैंपल अजर्शन पे कंफर्ट दे भी पाएगा या नहीं? ऐसा भी तो हो सकता है ना, आप सैंपलिंग करो, टीओडी लगाओ, लेकिन आप साथ साथ बोलो भाई रिस्क आई है, मैं क्या लगाऊंगा, साथ साथ एनालिटिकल प्रोसीजर भी लगाऊंगा। इसलिए सबसे पहला स्टेप सैंपलिंग का क्या होता है, डिजाइन ऑफ सैंपल। क्या होता है जी? Design of sample. सभी लाइव स्टूडेंट भी कमेंट करेंगे, सैंपलिंग का सबसे पहला स्टेप क्या होता है, डिजाइन ऑफ सैंपल।
उसके बाद आप देखते हो कि भैया ठीक है मैं इस एरिया में सैंपलिंग कर सकता हूं, कंप्लीटनेस वेरीफाई करनी है वो टीओडी से पता चल जाएगी लेट से। अब आप सेकंड क्वेश्चन डिसाइड करते हो कि कितने सैंपल। सेकंड स्टेप क्या आता है, सैंपलिंग कर सकता हूं, मेरे एजर्शन मेरी सेटिस्फाई हो जाएगी, बट कितना सैंपल, नंबर ऑफ सैंपल कितना रहेगा, क्वांटम कितना रहेगा। इसके लिए आपको पता ही है कौन से फैक्टर इंपैक्ट करते हैं, कौन कौन से करते हैं जी बताओ। सैंपल कितना होगा, materiality, risk of material misstatement, उसके अलावा कुछ और पॉइंट्स आते हैं। यहां ही बोलते हैं दो पॉइंट तो मेन पॉइंट हो गए भाई, एरिया का रिस्क कितना है और रोमम कितना है और मटेरियलिटी कितनी है, इससे आपका क्वांटम हिलेगा। लेकिन अब दो तीन पॉइंट और आते हैं। ऑडिटर क्या चाहता है, हर किसी ऑडिटर का अपना जजमेंट अलग होता है। मान लीजिए मैं ऑडिटर हूं, मैं रिलायंस का Audit कर रहा हूं, आपने कहा सर एक हाई रिस्क की कंपनी है, मैंने कहा ठीक है हाई रिस्क की कंपनी है ना, तो इस कंपनी पे मैं ज्यादा कंफर्ट लेना चाहता हूं। हो सकता है ऐसा भाई मैं डिजायर लेवल ऑफ एश्योरेंस, मेरा जो डिजायर लेवल ऑफ एश्योरेंस है वो मैं ज्यादा रखना चाहता हूं। हो सकता है कि ऐसा, मेरे साथ दो स्टाफ काम करते थे, ए और बी, प्रभात और एक ए। मुझे पता था प्रभात बहुत अच्छा है, मुझे उसके काम को ज्यादा देखने की जरूरत, वो जो भी करता था मैं हवा में उड़ा देता था क्योंकि मुझे पता था गलती आएगी नहीं और कभी आई तो फिर संभाल लेंगे। लेकिन एक स्टाफ एक और था, मुझे पता था इसके हर काम में गलती होगी, तो आपको लगेगा उसके काम को मैं ज्यादा डिटेल में चेक करूंगा। सेम वे में आप मान लो किसी कंपनी का Audit करने जा रहे हो, या तो आपको कंपनी पे ही डाउट है या किसी फाइनेंशियल केस की किसी एक कैप्शन पे रिस्क है, तो आप क्या बोलोगे कि यार इस कंपनी में ना मैं एश्योरेंस का डिजायर ना ज्यादा रखना चाहता हूं। अब डिजायर लेवल ऑफ एश्योरेंस बढ़ाओगे तो सैंपल बढ़ेगा कम होगा? बढ़ेगा, सिंपल, यस और नो। चाहे आप एरिया की बात कर लो चाहे कंपनी, तो डिजायर लेवल ऑफ एश्योरेंस अगर मेरा हाई है तो सैंपल साइज ज्यादा होगा, हाई होगा, लेस होगा। बेटा ये एमसीक्यू वगैरह के अंदर घुमाएगा इन चीजों में, तो याद रखना, इसी तरह से पूछना अपने आप से। अगला क्वेश्चन, मैं मान के चल रहा हूं कि जिस एरिया का मैं Audit करने जा रहा हूं ना अभी, लेट्स से रेवेन्यू, उसके अंदर ना मिसस्टेटमेंट होने के चांसेस ज्यादा हैं, expected rate of misstatement is high. मैं मान के चल रहा हूं उसके अंदर क्या है, रिस्क होने के चांसेस। ऐसे केस में सैंपल ज्यादा रखें कम रखें? ज्यादा रखें, क्योंकि because you are expecting a risk of material. अगर भैया आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा होगा तो सैंपल ज्यादा रखो ना, ताकि आप ज्यादा कवरेज कर सको। देखो यहां मैंने क्या बोला, high level of expectation of risk of material misstatement. आपने कहा भैया ऐसा एक्सपेक्टेशन है तो सैंपल बढ़ा लो। दूसरा क्या था, high level of desire level of assurance. मुझे ज्यादा डिजायर है कि भैया अच्छी एश्योरेंस मिले तो मैं क्या करूंगा, सैंपल बढ़ा लूंगा। समझ आ रही है बात? तीसरा, एक होता है टॉलरेबल रेट ऑफ मिसस्टेटमेंट, या मैं एक वर्ड यूज कर रहा हूं डेविएशन। जो डेविएशन वर्ड है वो हम कंट्रोल्स के लिए यूज करते हैं और जो मिसस्टेटमेंट वर्ड है वो हम नंबर के लिए यूज करते हैं। So if I talk about control testing sample then we'll use word deviation, if we'll use the TOD samples then we'll use the word misstatement. तो अगर कोई बोले ना कंट्रोल फेल हो गया तो मतलब कंट्रोल डेविएट हो रहा है, deviation is used for the control. एक होता है टॉलरेबल रेट ऑफ डेविएशन, चाहे वो कंट्रोल की सेंस में ले लो या tolerable rate of misstatement. Tolerate करना मतलब हिंदी में बताओ सहन करना। भाई मैं है ना, ये क्लाइंट टाटा है, मतलब इसके कंट्रोल भी अच्छे हैं, मैनेजमेंट भी अच्छी है, तो एएमपीटी थ्रेशोल्ड लिमिट का नंबर बड़ा होगा छोटा होगा उसका? क्योंकि टॉलरेबल रेट ऑफ डेविएशन को मटेरियलिटी से लिंक करना ही पड़ेगा आपको समझने के लिए, नहीं करोगे तो समझ नहीं आएगा। क्योंकि किसको इग्नोर कर सकते हैं कौन बताता है, किस नंबर को इग्नोर कर सकते हैं कौन बताता है, कौन सी मटेरियलिटी, थ्रेशोल्ड, एएमपीटी। अब आपने कहा टॉलरेबल रेट ऑफ मिसस्टेटमेंट मतलब जिसको मैं टॉलरेट कर लूं, इसके लिए तो ऐसे 320 देखना पड़ेगा, मटेरियलिटी देखनी पड़ेगी। मैंने कहा कि टाटा कंपनी है, एक काम करते हैं, एएमपीटी मान लो मेरा 50 लाख है, तो मैं क्या बोल रहा हूं, 50 लाख तक की गलती को मैं क्या कर लूंगा, टॉलरेट कर लूंगा, लेकिन उससे ज्यादा हुई तो अब मानो, अब मैं स्टेटमेंट ले रहा हूं, मेरा टॉलरेबल रेट ऑफ डेविएशन या मिसस्टेटमेंट हाई है, मेरा टॉलरेबल रेट ऑफ डेविएशन या मिसस्टेटमेंट क्या है, तो सैंपल ज्यादा होगा कम होगा? कम होगा। आप सही समझ गए। क्यों? क्योंकि मैं ज्यादा गलतियां एक्सेप्ट करने के लिए तो सैंपल कम रखूंगा ना भैया। बात समझ आई? तो मैंने आपको पांच फैक्टर बता दिए। मैंने सबसे पहले बात किसकी की? डिजाइन की। अगर आपको लगता है डिजाइन सही है, आप इस असर्शन पे कंफर्ट ले सकते हो, तो बात कर लेते हैं किसकी? साइज की। साइज के लिए पांच फैक्टर आपने मेरे को बता दिए, materiality, ROMM, desire level of assurance, expected rate of misstatement और टॉलरेबल मिसस्टेटमेंट। एक होती है एक्चुअल मिसस्टेटमेंट, एक होती है टॉलरेबल मिसस्टेटमेंट, एक होती है एक्चुअल। तो एक्चुअल की बात अभी थोड़ी देर में करेंगे। यहां तक समझ आया? ये मेरा साइज हो गया। तो इन सब फैक्टर को कंसीडर करते हुए सॉफ्टवेयर ने मुझे 700 सैंपल दे दिए। अब मैं उन पे क्या कर लूंगा बेटा, एक्चुअल टेस्टिंग कर लूंगा। समझ आया? अपना Audit प्रोसीजर लगा दूंगा और ये इंश्योर करूंगा, क्या कंफर्ट को क्या बोलते हैं, ये इंश्योर करूंगा whether I have obtained sufficient appropriate audit evidence for that assertion जिसके लिए मैंने एविडेंसेस निकाले थे। अगर आप ये बोलते हो हाँ भैया मिल गए एविडेंसेस, तो बात खत्म, फिर तो आप ओपिनियन फ्रेम कर लो कि भैया रीजनेबल एश्योरेंस मिल गया, लेकिन अपन यहां तो बात खत्म करेंगे नहीं।
हम क्या करेंगे, जब हम उस पर टेस्टिंग कर रहे हैं तो दो सिचुएशन होगी, या तो सब कुछ सही निकल जाएगा या कोई मिसस्टेटमेंट या डेविएशन आ जाएगा। When I use word deviation, इसका मतलब क्या है, मैं कंट्रोल टेस्टिंग कर रहा हूं और उसमें कोई कंट्रोल फेल हो गया, तो अब आपको पता है क्या करना है। क्या करना है, कॉम्पनसेटिंग कंट्रोल चेक करना है, नहीं मिल रहा है तो फिर इंपैक्ट देखना है। अब मैं नंबर की बात करता हूं, मैं टीओडी कर रहा हूं, कोई मिसस्टेटमेंट मिल गया, कोई मिसस्टेटमेंट मिल गया, मैंने बेटा हंड्रेड परसेंट चेकिंग किया, सैंपल बेस पे किया है, मेरे सात सौ सैंपल में एक मिसस्टेटमेंट, मिसस्टेटमेंट जब भी है तो मतलब मान के चलो मटेरियल मिसस्टेटमेंट की बात कर रहा हूं मैं, क्या मिला एक मटेरियल, छोड़ दें क्या? अब आप देखोगे ये मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्यों आया, देखोगे क्या, रीजन जानोगे क्या, ये मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्यों आया, कैसे है, क्या रीजन है, किसी एक बिजनेस लाइन में है, किसी एक प्रोडक्ट लाइन में है, किसी एक सीजन में है, किसी एक पर्टिकुलर अकाउंट में है, रीजन को इवैल्यूएट करोगे? यस सर, आइडेंटिफाई करेंगे उसका रीजन क्या है। फिर एक और दिमाग चलेगा, बेटा मेरा डिस्कशन सुन रहे हो प्रॉपर से, चैप्टर खत्म है। फिर आप देखोगे यार मैंने इवैल्यूएट तो कर लिया, लेकिन मैंने चेकिंग तो किस बेस पे की थी, मैंने तो सात सौ सैंपल में इतनी बड़ी गलती है, टोटल ट्रांजैक्शन तो एक लाख है, पता नहीं कितनी गलतियां होंगी, हाँ या ना? तो अपन क्या करेंगे साथ साथ प्रोजेक्शन, क्या करेंगे साथ साथ कि भैया इतनी गलती मेरे को इतने सैंपल पे मिली है और अगर मैं सारे चेक करता तो कितनी हो सकती। मान लो एक नंबर निकल के आता है, आप प्रोजेक्ट करते हो कि पचास करोड़, सौ करोड़, पांच सौ करोड़, तो मेरे हिसाब से तो मतलब यार पांच सौ करोड़ तक की क्या क्लाइंट्स अकाउंटिंग एंट्री डलवा दे पांच सौ करोड़ की? भाई प्रोजेक्शन है, एक्चुअल थोड़ी ना है, तो कोई अकाउंटिंग एंट्रीज आपने प्रोजेक्शन किया, प्रोजेक्शन करने के बाद फाइनली अब दो मिसस्टेटमेंट और आ गई, प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट, मैंने एक्चुअल मिसस्टेटमेंट के बेस पे क्या किया, प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट। अब एक प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट निकल कर आ गई, अब मैं उस प्रोजेक्टेड को देखता हूं, ये प्रोजेक्टेड तो कितनी है, प्रोजेक्टेड कहती है मैं तेरी टॉलरेबल रेट ऑफ मिसस्टेटमेंट से छोटी हूं। अब बेटा लिंक करना पड़ेगा, समझ आ रहा है? प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट कहती है मैं तेरी टॉलरेबल रेट ऑफ मिसस्टेटमेंट से, तो बताओ मैं क्या कहूंगा, इग्नोर करो भैया, फिर तो रीजनेबल एश्योरेंस मिल गया। प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट कहती है मैं ज्यादा हूं, किससे, तेरे टॉलरेबल से, तेरी डिजायर से, तेरी एक्सपेक्टेशन से, तो मेरे को मिला क्या रीजनेबल एश्योरेंस। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, ऐसे केस में हम मैनेजमेंट को कहेंगे भैया जी आपके फाइनेंशियल तो सही नहीं है, आपको फाइनेंशियल सही बनाना था, एक काम करो, टेक योर टाइम, इस नेचर की पूरे फाइनेंशियल की सारी मिसस्टेटमेंट निकालो, ठीक करो और उसके बाद मुझे वापस से बुलाओ। नहीं करते हो, I am not comfortable in giving an opinion, या तो एडवर्स ले लो या मैं ओपिनियन नहीं दे रहा, डिस्क्लेमर देके चला जाता हूं। समझ आया? तो अपन ने क्या क्या डिस्कस किया? सबसे पहले हमने डिजाइनिंग देखनी है, क्या किसी अजर्शन पे मैं सैंपलिंग कर भी सकता हूं, या सर ऐसा भी हो सकता है कि हम कोई बिना टेस्टिंग कर दे, बिना सैंपल के हो सकता है कोई ऐसा एरिया जिसमें सैंपलिंग ही ना करें? नो घंटा no, yes, payroll expense, rent expense, और भी दुनिया भर के एरियाज मिल जाएंगे आपको, electricity expense, legal expense, more और लेस पूरा ही देख लेते हैं। बहुत सारे ऐसे एरियाज है जहां मैं सैंपलिंग नहीं करता। अरे किताब का पहला क्वेश्चन ही नालायक को आता है, example where sampling may not be suitable, कैसी कैसी बातें करते हो गंदी गंदी। तो बहुत सारे एरियाज ऐसे होते हैं जहां सैंपलिंग हम नहीं करते, जहां मुझे सुटेबल नहीं लगता। तो बेसिकली पहला स्टेप तो यही हो गया ना कि क्या मैं सैंपलिंग लगाऊं या डिजाइनिंग। फिर क्या आता है, size of size of sample कितना होगा, पांच पॉइंट बोलो, साइज ऑफ सैंपल के पांच पॉइंट बोलो नालायको। Materiality, risk of material misstatement, expected rate of misstatement, desire level of misstatement और टॉलरेबल रेट ऑफ। फिर हम भैया चेकिंग कर लेते हैं। चेकिंग के बाद अगर कोई मिसस्टेटमेंट मिली उसका रीजन इवैल्यूएट करना पड़ेगा, किस एरिया में है, क्या है, बला बला बला। देन उस मिसस्टेटमेंट की वजह से हम क्या करेंगे, प्रोजेक्शन करेंगे। प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट जो निकाली है मैंने, वो कोई एंट्री डलवाने के लिए नहीं निकाली। अगर ज्यादा है तो क्लाइंट से ठीक करवाओ, अगर मेरी डिजायर से, मेरी एक्सपेक्टेशन से, मेरी टॉलरेबल से कम है तो मतलब रीजनेबल एश्योरेंस मिल गया। ज्यादा है नहीं मिल रहा तो या तो ओपिनियन एडवर्स देंगे, जो भी करेंगे क्वालिफाई करेंगे या डिस्क्लेमर देंगे। यहां तक बात समझ आया? एक और पॉइंट समझाना था, मजा आ रहा है? एक और पॉइंट समझाना है। जब आप प्रोजेक्ट करते हो मिसस्टेटमेंट को, किसके बेस पे, एक्चुअल मिसस्टेटमेंट, तो एक टर्म आता है अनोमली। इसका क्या मतलब होता है? यार मैं देसी तरीके से समझा रहा हूं, ठीक है, बहुत टेक्निकल नहीं लेके जाऊंगा, फिर तो चार घंटे लगाने पड़ेंगे सैंपलिंग पे। भाई Audit कर रहे हैं रेवेन्यू का, एंट्री मिल गई पीपीएनई की, क्या बोला मैंने, Audit कर रहे हैं रेवेन्यू का, एंट्री मिल गई पीपीएनई की, कैसे भी जो भी है। तो आप एक बात करो, बताओ दस मिसस्टेटमेंट थी, ये एक मिसस्टेटमेंट अनोमली है, मतलब that is different from my account. तो क्या जब प्रोजेक्ट करूं तो क्या इस एक को साइड में रख दूं, बेटा तू यहां पे रुक जा क्योंकि तेरा इस अकाउंट से कोई लेना देना, इस नो के बेस पे मुझे प्रोजेक्ट करने दे, जो प्रोजेक्शन आएगा उसमें बाद में मैं तुझे ऐड कर लूंगा। समझ आया? That is anomaly. तो जो अनोमली होता है ना, उसको जब प्रोजेक्शन करते हैं तो साइड में निकाल लो, फिर प्रोजेक्शन कर लो, बाद में टोटल में ऐड कर दो। समझ आया? चैप्टर देखो यहां से, जहां से मैंने करवाया है अभी।
हमने कंसेप्ट नंबर फोर से स्टार्ट किया था कि सबसे पहले आपको सैंपल को क्या करना पड़ता है, डिजाइन, साइज पे पांच फैक्टर लगेंगे, फिर उसके बाद आप सेलेक्ट करते हो आइटम को फॉर टेस्टिंग, अपने अपने Audit प्रोसीजर्स लगाते हो, एविडेंसेस कलेक्ट करते हो, अजर्शन सेटिस्फाई करते हो। ये हम बाद में करेंगे। फिर ये वाले कंसेप्ट भी छुड़वा रहा हूं। फिर कहता है आप उस पर क्या करोगे, Audit प्रोसीजर लगाओगे। ठीक है, यहां तक समझ आया। कहता है अगर कोई मिसस्टेटमेंट मिलती है या कोई कंट्रोल में डेविएशन मिलता है तो उसका नेचर एंड कोज देखोगे क्या है। ठीक है, आप मिसस्टेटमेंट के बेस पे क्या करोगे, प्रोजेक्ट करोगे। फिर जो Final रिजल्ट मिला है उसे क्या निकालोगे, इवैल्यूएट करोगे। इवैल्यूएशन मैंने आपको समझा दिया ना, बेसिकली प्रोजेक्शन वाला जो है ना वो मेरे डिजायर लेवल ऑफ एश्योरेंस से, मेरे टॉलरेबल रेट ऑफ डेविएशन से या मिसस्टेटमेंट से क्या होना चाहिए। सर बराबर सा आ रहा है, मन में आएगा ना, सर बराबर सा आ रहा है, कर दें। अरे घंटे, ये तो प्रोजेक्शन है ना, एक्चुअल थोड़ी ना है, एक्चुअल तो ज्यादा। तो आपको प्रोफेशनल जजमेंट लगाना है। आप बराबर पे कंफर्ट ले रहे हो मतलब आप हाई रिस्क खेल रहे हो, ज्यादा हो सकता है एक्चुअल मिसस्टेटमेंट ज्यादा हो सकता है क्या? तो कोशिश करो ना कि कम में भी एक ड्रास्टिक डिफरेंस हो, आया ना, कि ज्यादा भी होगा तो कितना ज्यादा होगा। तो आपने यहां पे अप्लाई करना है जजमेंट, इवेल्युएट करना है फाइनली सैंपलिंग के रिजल्ट को, और ओपिनियन तक मैंने आपको समझा दिया। एक फालतू का कंसेप्ट आता है, what is the difference between test checking and routine checking. Sampling का दूसरा नाम टेस्ट चेकिंग, याद रखना, सैंपलिंग का दूसरा नाम। पेपर में कई बार क्वेश्चन आ जाता है टेस्ट चेकिंग से, और मेरे पास है ना पेपर के पांच भी आता है, सर ये क्वेश्चन नहीं समझ आया, बाकी सब आ गए। मैंने कहा घंटा ये सैंपलिंग का, ओ टेस्ट चेकिंग सैंपलिंग सर भूल गया मैं तो। तो टेस्ट चेकिंग मतलब टेस्ट बेसिस पे चेक करना is nothing is routine checking. देखो नाम में ही पता चल रहा है इंटरनल चेक, चैप्टर फोर में पढ़वा के लाया हूं ना भाई। एक ऑडिटर को कंकरेंट Audit सुना है आप लोगों ने? कंकरेंट Audit कितने बच्चों ने सुना है? जय माता दी, याद उठाओ फटाफट, यूट्यूब लाइव वाले ही बताएंगे। कंकरेंट Audit, कंकरेंट Audit सबने सुना है। कंकरेंट Audit के अंदर क्या होता है, दो चूजे Audit टीम के क्लाइंट प्लेस पे सौंप दिए जाते हैं। गोदनामा सुना है? सुनना तुम लोगों ने? मान लो कोई आर्टिकल गलती से किसी CA फर्म में चला गया तीन साल के लिए, और उस फर्म के पास कंकरेंट Audit है, तो कहेगी दो बच्चों को दान कर दो एचसीएल को। अरे मैं मेरे साथ होते होते बच गया। वो कहते हैं ना भगवान जो करता है बहुत अच्छा करता है। हमारे एक गुरुजी हम दो चूजों को ऑटो में बिठा के ले गए। मैं एसएस कोठारी में था, मैं नाम भी बताता हूं, साथ वाले का था साहिब, एक मैं, हम दो चूजे थे। गुरुजी का नाम नहीं ले रहा मैं क्योंकि गुरु तो गुरु ही है ना भाई। वो ले गए भाई, बोले तुम्हारा इंटरव्यू है कहां पे, एचसीएल में, नोएडा में। वो ये इंटरव्यू कपिल तुझे क्रैक करना ही करना है, इतनी लर्निंग है ये। और भाई हम एक्साइटेड क्योंकि गुरु बोल रहा था, हम सुपर एक्साइटेड, गुरुजी तोड़ देंगे फाड़ देंगे।
पहले साहिब का इंटरव्यू हुआ, साहिब क्या है ना, हाँ बहुत बड़ा करता है, ये कर दो कर देंगे, ये कर दो कर देंगे, सरदार है भाई कुछ भी करवा लो, साला एक आधी मरवा देता वो। एक दिन गंगा में नहाने गए थे हम लोग, देवबंद एक जगह है, वहां से हरिद्वार पास है। मैं एग्जांपल चेंज कर रहा हूं, पहले साहिब के बारे में बताता हूं, मजा आएगा सुन के। हमारे साथ एक पुनीत कपूर नाम के लड़के थे, आज वो सीनियर मैनेजर है KPMG में। वो मैं और साहिब, मेरे को तैरना नहीं आता है ना, I am very clear in this. Sahib Saharanpur था, सहारनपुर से था, उसे तैरना आता था, अच्छी बात है। हम जुलाई वगैरह के महीने में गए थे जहां पानी का बहाव बहुत तेज होता है। मैं पहली सीढ़ी पे मेरे पांव कांप रहे थे, मुझे लग रहा था मैं ऊपर से देख लूं बस, बहाव अच्छा है। मैं नहीं, फिर भी मेरे को लगा चलो, उसने मेरे को इतना कॉन्फिडेंस दे दिया कि तू यहां खड़ा हो जा, नहीं बहेगा, कुछ नहीं होगा। आर्टिकल थे वैसे ही, पैसे वैसे तो वहां नहीं करते थे हमारे पास। वो साला यहां से जंप किया, उस कॉर्नर पे पहुंच गया, फिर वहां से कहीं आगे गया होगा, क्योंकि ऐसे जाते हैं ना, ऐसे नहीं जाते हैं तैर के, वो ऐसे गया उस कॉर्नर पे, फिर वापस पैदल गया वहां तक, फिर तैर के हमारे पास। हम सरप्राइज, ने कहा गुड, कह रहा तू भी कूद। <laughs> मैंने कहा पागल है साले, कह कुछ नहीं करना, बस हाथ मारता रही हो, पहुंच जाएगा। भाई साहब उसने कॉन्फिडेंस यहां तक दे दिया था, मैं सीढ़ी नीचे दो चला गया उसकी वजह से। सेम कॉन्फिडेंस उसने पुनीत सर को भी दिया। पुनीत सर हमारे पंजाबी, वो सरदार, ये पंजाबी, बह गए। <laughs> पुनीत सर ने कहा साहिब पक्का, उसने कहा सर पक्का, और वो नए नए CA बने थे, दस दिन पहले रिजल्ट आया था। ये देखेंगे कभी उनको हंसी आएगी बड़ी, अपने मैंने क्या किया था ये। भाई मैं खड़ा हूं यहां पे, साहिब खड़े हैं, उन्होंने कहा जय हो गंगे मैया। वो दो कदम आगे गए, उसके बाद गए पानी के अंदर, वो बहाव इतना तेज। मैं साहिब को कह रहा हूं साहिब कूद बचा, वो बह गए। साहिब कह रहे कहां गए? <laughs> मैंने कहा साले बह गए भाई, वो बह गए, डूब गए। फिर कोई उनको वहां पे कुछ लोग होते हैं सेफ गार्ड्स वगैरह, लाइफ गार्ड्स वगैरह, वो लेकर आ रहे हैं उनको, लेटाया। मैं एक्चुअल इंसिडेंट बता, भाई क्यों कूदे तुमको आते नहीं थे, ये साला सरदार मरवाएगा, इसका कॉन्फिडेंस हाई था, कुदा दिया। भाई उठे, वो जिंदा हूं। मैंने कहा आप जिंदा हो, मेरे पांव कांप गए थे, क्लाइंट को क्या बोलूंगा जाके, मेरे दिमाग में आपकी मम्मी आ गई थी।
वो बोलने वाली थी नया CA कहाँ है। मैं तो ये भी सोच रहा था कितने डैम से नीचे गिरोगे आप। भाई वो बच गए। फिर उस बंदे को हमने जो भी उसको इनाम चाहिए था वो दिया। मैंने कहा मेरे को नहीं लगता आप जिंदगी में कभी गंगा स्नान करने आओगे। <laughs> आज एन वाई, आज KPMG में आई एन वाई में वो सीनियर मैनेजर टैक्सेशन डिपार्टमेंट में। भाई साहब ये साहिब और मैं और हमें ले जाने वाले, चलो हमारे गुरुजी राजीव सर, जो मेरे एक्चुअल गुरुजी जिनसे मैंने पूरा Audit सीखा है आर्टिकलशिप में, पेला भी बहुत है क्लाइंट को, वही ताकत देते थे, पेल दे साले को। जब भाई बाप ऐसा तो बेटा कैसा मिलेगा। हमारे तो गुरुजी ऐसे थे, क्लाइंट के कपड़े उतारते थे, हमने वही सीखा है। तो अब वो डेढ़ साल उन्होंने ये सिखाया गाली देना कि क्लाइंट यूपी के थे यार, और वो भी वहां से जहां सारे चोर होते हैं। वो भाई ले गए एचसीएल के इंटरव्यू में ऑटो में बिठा के, बोले तुमने क्रैक करना ही करना है, सब दे देना जो मैंने दिया। मैंने डायरी बना रखी थी आर्टिकलशिप में, वो जो सिखाते थे मैं सब लिखता था। वहां गए, साहिब को तो बोले हाँ कर लेगा कर लेगा कर लेगा, वो सेलेक्टेड। मेरे को बोले हाँ भाई तुम ये कर लोगे, मैं नहीं करेंगे जी, ये काम तो नहीं करेंगे। बोले पेरोल का ना, ये सब नहीं आता मैं, हमने नहीं सीखा। मतलब मैं अपना बेस्ट इंटरव्यू दे रहा था, लेकिन जो वो पूछ रहे थे वो मैंने कभी, मेरी किस्मत अच्छी थी भगवान, मैंने नहीं किया था। मेरा रिजेक्शन दे दिया उन्होंने कि भाई कपिल तो ये काम नहीं कर पाएगा, ये इसका तो मैन्युफैक्चरिंग का सारा एक्सपीरियंस है। राजू क्या यार कपिल तेरे को सर, नीरज सर को मैं क्या बोलूंगा, नीरज सर का बेटा तो नहीं बैठा भाई, हाथ उठाइयो लाला, क्लास में तो है, कहीं चुपचाप बैठा है। मेरे पार्टनर के बेटे भी मेरे ही स्टूडेंट है, पिछले फेस टू फेस में थे और कल परसों बात हुई थी, वो है यहाँ पे कहीं, अभी हाथ नहीं उठाएगा। <laughs> मेरी नजरें है बेटा, ढूंढ ली तो मैं उठवा लूंगा हाथ, ठीक है। हाँ मेरे पार्टनर के बेटे भी शायद आपके मैराथन में बैठे हैं, जिनके अंडर मैंने आर्टिकलशिप की थी, वो उठाएगा नहीं, कहेगा नहीं मैं नहीं उठाऊंगा <clears throat> क्योंकि फोन आया था मेरे पास मैराथन के लिए ना, मेरे को इसलिए बताया। तो भाई मैं रिजेक्शन हो गया, मैं बड़ा सैड उस दिन। मैंने कहा यार मैं एचसीएल का Audit नहीं कर पाया। वो पता ही क्या था, वो स्टाफ हायरिंग थी। एक नया कंसेप्ट आया है लोन स्टाफ, उसमें कंपनियां CA फर्म से स्टाफ खरीद लेती है, उस चूजे के बदले हर महीने दस पंद्रह हजार कंपनी को देती है। तो CA फर्म की तो बढ़िया कमाई हो गई, बीस आर्टिकल भरे दस दस हजार में बेच दिए। जो <laughs> जो करवाना है करवाओ। ICAI ने हजार, ये देखो ये कितना बड़ा फ्रॉड चल रहा है, ICAI का मिनिमम स्टाइपेंड हजार, साहिब के अकाउंट में हम हजार डालते रहेंगे, वो वहां काम कर रहा है, ये पच्चीस हजार का चेक लिए जा रहे हैं।
तो मैंने कहा हे भगवान, हे प्रभु, हे कन्हैया, बहुत बहुत, वो छह महीने का तड़प रहा है, सर निकालो यहां से। बेटा निकल लिया आप तो छह महीने में तूने काम सीख लिया, तीन साल यही कर। <laughs> समझ आया कंसेप्ट? कभी मत जाना बेटा, कोई बोले कि आपको एससीएल पे जाके कंकरेंट Audit करना है पूरे साल, आप बहुत सीखोगे, सबसे बड़ा कटरा है बेटा आपका, मतलब <laughs> ध्यान रखना इस चीज का। तो जो रूटीन चेकिंग है इज ए कंकरेंट Audit, जो डेली बेसिस पे चलती है, सैंपलिंग वैम्पलिंग का कोई भी गेम नहीं है। अब अपन करते हैं कुछ अलग से कंसेप्ट। एक सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट मार्क कर लेना, इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम। बेटा समझा रहा हूं, समझ आ रहा है ना? रीड तो कर लोगे ना, समझ लो पूरा। <clears throat> तो मैं गंगा में भी बच गया, मेरी किस्मत भगवान की अच्छी थी। उसमें साहिब ने पुनीत सर को बहाया, गंगा मैया ने कहा ले साहिब अब तू भी बह। आज वो कहाँ है, लुधियाना से है कोई, लुधियाना में अच्छी सीएफएम प्रैक्टिस है उसकी साहिब की, कभी जाना हो तो वो बेचेगा नहीं। <clears throat> अब पढ़ते हैं एक अच्छा concept, sampling and non sampling risk. देखो सैंपलिंग रिस्क, अपन ने Audit रिस्क पढ़ा है कि हम एक गलत ओपिनियन दे दें। सैंपलिंग रिस्क क्या है कि भैया हम एक गलत ओपिनियन दे दें, किसकी वजह से? सैंपल की वजह से। हो सकता है बिकॉज ऑफ माय सैंपल्स मैं क्या दे दूं, एक रॉन्ग ओपिनियन दे दूं। हम सैंपलिंग कितने एरिया में निकालते हैं, टीओसी और टीओडी। टीओसी के सैंपल निकाल के मैं क्लाइंट को बोलता हूं कि दीज आर कंट्रोल फेलियर्स, कि आपके यहां पे क्या है, कंट्रोल्स फेल हैं। क्लाइंट कहेगा जी हमारे यहां तो कंट्रोल फेल नहीं है, आप चेकिंग कर लो, बोल सकता है ना। तो हम एक्सटेंड करेंगे, चेकिंग करेंगे, Final डिसीजन यही आ सकता है भैया आपके कंट्रोल फेल है, हम आपको फेल मान रहे हैं। अगर ऐसी सिचुएशन है तो कोई भी रिस्क नहीं है, फिर तो आपने जो भी सैंपल निकाले उससे आपने सही डिसीजन दिया। अब इसके अपोजिट क्या ओपिनियन हो सकता है, मैंने सैंपल निकाले टीओसी के लिए या टीओडी के लिए, मैंने चेकिंग की और मैं ये बोल देता हूं कि आपके यहां कोई भी दिक्कत नहीं है, और एक्चुअल में दिक्कत, क्लाइंट आपको बोलेगा दोबारा चेक करो। क्लाइंट कभी भी आप अच्छा बोल रहे हो उसे, वो चाय पिलाएगा, पानी पिलाएगा, गिफ्ट देगा आपको, कहेगा आप देवता हो, आप देवता हो, जिसने जिस गधे को ये नहीं दिखा कि हमारे यहाँ सब फेल है, लेकिन आप अच्छा बता रहे हो, आपकी आंखें नहीं आपकी बटन है, हाँ या ना? तो बेसिकली ऐसी सिचुएशन में क्या इंप्लीकेशन हो रहा है बेटा, when we are saying that there are no material misstatement when in fact there are material misstatement, तो हम ओपिनियन सही देंगे गलत देंगे? गलत देंगे। गलत मतलब हम बोल देंगे ट्रू एंड फेयर व्यू, जबकि एक्चुअल में मिसस्टेटमेंट। तो इससे क्या मेरे ऊपर लीगल लायबिलिटी आएगी फ्यूचर में? आ सकती है, नॉन कॉम्प्लायंसेस की वजह से आ सकती है, हाँ या ना?
तो ये वाली सिचुएशन बड़ी ही रिस्क है क्योंकि क्लाइंट इसमें आपको सपोर्ट। दूसरी सिचुएशन, जब मैं क्लाइंट को बोलता हूं कि आपके यहां पे मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, आपके यहां पे कंट्रोल फेलियर बट एक्चुअली में नहीं है। भाई मान लो मेरे किसी सैंपल में मिला तो मैं बोलता हूं आपके यहाँ तो मिसस्टेटमेंट है, क्लाइंट क्या कहेगा, मान लेगा क्या, ओके जी कर दो, आप एडवर्स दे दो? नहीं, वो कहेगा कपिल साहब this is error, what you are saying this is error, let me correct this. तो वो क्या कर देगा, करेक्टेड मिसस्टेटमेंट। हाँ या ना? कोई कंट्रोल फेल हुआ, वो कहेगा ओके एक कंट्रोल फेल हुआ है ना, let it be, we have some other controls as well जो कि इसी रिस्क को क्या करते हैं, कंपनसेटिंग कंट्रोल चेक कर लो आप। तो इस वाले सिचुएशन में जहां पे मैंने सब गलत बोल दिया, उस केस में क्लाइंट मुझे बताता है और फिर मैं क्या करता हूं, अपनी टेस्टिंग बढ़ा लेता हूं। मेरा टाइम एंड कॉस्ट ज्यादा लगता है लेकिन मेरा अल्टीमेट डिसीजन गलत नहीं होता क्योंकि क्लाइंट ठीक करवा लेगा ना। क्लाइंट को आप गलत ओपिनियन दे रहे हो, क्लाइंट थोड़ी ना लेगा, लेकिन पहले वाले केस में ले लेगा। तो रिस्क की सिचुएशन कौन सी हो गई, पहली। तो सैंपलिंग की वजह से गलत ओपिनियन देना इज सैंपलिंग रिस्क। और नॉन सैंपलिंग रिस्क क्या हो गया, सैंपलिंग को छोड़कर किसी दूसरे रीजन से गलत ओपिनियन देना इज नॉन रीजन। बताओ, सैंपल तो सही निकाल दिए पर चूजे को चेक ही नहीं करने आते, हाँ या ना? उसने आंख बंद करके कर दिया, सब बेकार है, गुस्सा था किसी वजह से। <laughs> तो क्या सही ओपिनियन दे रहा है ये? गलत ओपिनियन किस वजह से, सैंपल की वजह से, अदर देन सैंपलिंग। तुमको रिस्क ही नहीं निकालना है, रोमम गलत निकाल दिया तो किस किस वजह से हुआ, मटेरियलिटी गलत निकाल दी, तो ये क्या हो गया बेटा, non sampling risk. Sampling risk को मैं रीड करवाऊंगा क्योंकि मुझे लगता है पेपर में आ सकता है। पेज नंबर बताएगा कोई? डिटेल वाला कंसेप्ट बताना, दो तीन जगह पे दिया है मैंने। Sampling and non sampling risk बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, MCQ correct incorrect detail question कहीं भी आ सकता है, देखिएगा। The risk that the auditor conclusion based on a sample may be different from the conclusion if the entire population were subjected to the same audit procedure. समझ आया कि भाई अगर मैं एंटायर टेस्टिंग करता तो मेरा Audit प्रोसीजर कुछ और होता, सैंपल बेसिस पे कर रहा हूं तो कुछ और है। Sampling risk can lead two types of erroneous conclusion. क्या क्या? Number one, in case of TOC, सबसे पहले टीओसी की बात कर रहा है, क्या कह रहा है? In case of TOC the controls are more effective than they actually are. आप क्या बोल रहे हो, कंट्रोल्स बहुत अच्छे हैं जबकि उतने अच्छे। और इन केस ऑफ टीओडी आप क्या बोलते हो, that a material misstatement does not exist when in fact. तो ये रिस्की सिचुएशन है, नॉन रिस्की सिचुएशन है। लिखो रिस्की सिचुएशन अपनी किताब में जहां से भी आप पढ़ रहे हो।
This auditor is primarily concerned with this type of erroneous conclusion because it affects audit effectiveness and is more likely to lead to an inappropriate audit opinion. अगला case, in case of TOC, आप क्या बोलते हो? The controls are less effective than they actually are, और in case of TOD that a material misstatement exists when in fact it does not. This type of erroneous conclusion affect audit efficiency and it would usually lead to additional work to establish that initial conclusion were incorrect. ठीक है जी, तो ये करके जाना अच्छे से रीड पेपर में। अब बाकी के कंसेप्ट आपको बताता हूं। <clears throat> अब यहीं से कवर करवा देता हूं फटाफट से। सैंपलिंग का मतलब क्या होता है भाई? हंड्रेड परसेंट से कम चेकिंग करना ही सैंपलिंग, ठीक है। क्यों चेक करते हैं? क्योंकि हंड्रेड परसेंट टेस्टिंग कर नहीं सकते, नॉट पॉसिबल, और इनहेरेंट लिमिटेशन भी है, इसलिए हम सैंपलिंग करते हैं। इवन अगर मैं हंड्रेड परसेंट चेकिंग करूं तो भी अपने Audit रिस्क को कम नहीं कर सकता। एग्जाम्पल्स वे सैंपलिंग में नॉट बी सुटेबल, आपको एक वर्ड बस इसके साथ अटैच करना है कि कहां पे हम सैंपलिंग नहीं करेंगे। मैं ये बोल सकता हूं बेटा आज के दिन हम 95% एरिया में सैंपलिंग करते हैं, लेकिन आपके एग्जाम्पल्स बहुत ज्यादा बना दिए, वो इसलिए ज्यादा बना दिए क्योंकि इसने एक फालतू का वर्ड अटैच कर दिया। हाँ, फ्यू ट्रांजेक्शन वेरी लेस, भाई किसी भी एरिया के अगर फ्यू ट्रांजेक्शन है तो देख लो भाई, रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन फ्यू है, हाई वैल्यू अमाउंट फ्यू है, फॉरेन फॉरेन ट्रांजेक्शन फ्यू है, देख लो सारी, बैंक रिकंसिलेशन फ्यू है, देख लो। तो एग्जांपल फिर सैंपलिंग में नोट बी सुटेबल बहुत ही जनरल है, इसको सिर्फ रीड करके चले जाना, खुद से बना देना, ठीक है। अब जैसे इसने लिखा है चेकिंग बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, अब ये कह रहे हैं यहां पे सैंपलिंग नहीं लगती, लेकिन प्रैक्टिकली हमने बीआरएस में भी सैंपलिंग लगाई है। मेरे एक क्लाइंट में सौ बैंक अकाउंट थे, hundred bank account, more than hundred होंगे। तो आप ये भी मत समझना कि जो किताब में लिखा है वो हंड्रेड परसेंट सही है। Audit है भैया, these are guidance, these are guidance, ये मिनिमम गाइडेंस है, मैक्सिमम पता नहीं हम कहां तक जाते हैं। लो जी, precautions while conducting test checking, sampling करने से पहले क्या प्रिकॉशंस रखना, तो आपको तो पता ही है। सैंपल निकालने से पहले वॉक थ्रू कर लेना, अकाउंटिंग सिस्टम समझ लेना, कंपनी की पॉलिसी समझ लेना, कौन कौन से एरिया में सैंपलिंग नहीं लगेगी, क्या किसी एजर्शन के लिए सैंपलिंग करना भी चाहिए, क्या बाइसनेस नहीं होनी चाहिए, और ये सारे कुछ बेसिक पॉइंट्स। पॉपुलेशन क्या होती है बेटा जी? जो डेटा मैंने सॉफ्टवेयर को दिया था ना, जिसपे मैंने आईपीई टेस्टिंग की थी, कंप्लीटनेस एक्यूरेसी, जो क्लाइंट ने लेजर दिया था, डेटा दिया था, पॉपुलेशन दिया था, डंप दिया था, आप किस नाम से जानना चाहो, उस जिससे मैंने सैंपल निकाले थे, that is my population, that is my population. तो पॉपुलेशन को हमेशा इस पे आईपीई टेस्टिंग लिख लो आप।
बेटा जितना रियल लाइफ है मैं आपको बता रहा हूं ना, आप किसी भी इंटरव्यू में दोगे, जिंदगी में कभी Audit के इंटरव्यू में फेल नहीं होगे, चाहे आप बिग फोर का इंटरव्यू दें चाहे किसी का भी दें। आप जब भी पॉपुलेशन दोगे आपको मेक श्योर करना है पॉपुलेशन आपकी कंप्लीट है, रिलायबल है और अप्रोप्रिएट है उस एरिया के लिए। इस इस टेस्टिंग के बिना, इस आईपी टेस्टिंग के बिना अगर आपने पॉपुलेशन सॉफ्टवेयर में डाल दी तो you are taking a high risk. कल को क्लाइंट आएगा, अरे Kapil Sir यार ये पचास हजार ट्रांजेक्शन रह गई थी, आप कहोगे भाई मैंने तो सैंपल निकाल दिए, कहेगा आपने कंप्लीटनेस नहीं देखा, हाँ या ना? तो भैया ये चीज आपको चेक करनी पड़ेगी, ठीक है। सैंपलिंग यूनिट क्या होती है? जैसे लाख ट्रांजेक्शन है तो सिंगल सिंगल ट्रांजेक्शन जो है वो यूनिट कहलाती है। अप्रोचेस टू सैंपलिंग, अब आती है वो सॉफ्टवेयर वाली बातें जो मैंने स्टार्टिंग में स्किप करवा दी थी, बोला था ना पत्थर रख के पढ़ लेंगे। सैंपलिंग करने की दो अप्रोचेस बताई है, एक स्टैटिस्टिकल सैंपलिंग, दूसरा non statistical sampling. Statistical sampling के अंदर ये बोल रहा है कि हम सैंपलिंग करते हैं by applying some mathematical functions, tools, probability theory. अब आप मुझे बताओ क्या इन सब फंक्शंस को यूज करते हुए सैंपलिंग करनी चाहिए या अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ आगे चोर निकल के भागा, चोर को जाने दो डपली बजाने दो बेटा बस, आगे क्या था, धपली में तोता, आगे चलो ठीक है व्हाटएवर। तो ये वाला तरीका ठीक है, पोशंबा भाई पोशंबा खेलेंगे। हाँ? तो आप बोलोगे sir obviously sir this is not a scientific method, आप साइंटिफिक पैटर्न लगाओ, स्टैटिस्टिकल फंक्शन लगाओ, मैथमेटिकल रूल लगाओ, प्रोबेबिलिटी थ्योरी लगाओ, तभी तो बोलेंगे कि भाई हमारा सैंपल ठीक है, इसमें कोई बाइसनेस। अदरवाइज आप क्या करोगे, दस सैंपल निकाल लिए, दस आ गए, क्लाइंट आया अरे कपिल चॉकलेट, ओके ये सैंपल हटा दो, हटा दिया, अगला ले लिया, बाइसनेस है सर। ये तो अभी मैं थोड़ा सा टेक्निकल जा रहा हूं सर, ये तो हम सॉफ्टवेयर में भी कर देंगे। सॉफ्टवेयर में चार सौ निकाला, सॉफ्टवेयर का एक पसंद नहीं आया, राडो घड़ी दे रहा है, बदल देंगे, क्या जा रहा है बेटा। सॉफ्टवेयर के साथ लॉग फाइल बनती है, जैसे ही सॉफ्टवेयर से सैंपल निकलते हैं ना, सैंपल के साथ एक रिपोर्ट निकलती है। वो रिपोर्ट जैसे ही अगर आप कोई दूसरा सैंपल लोगे उस रिपोर्ट में होता है उसने कौन कौन से सैंपल निकाले, और उस रिपोर्ट को आप मैनिपुलेट नहीं कर सकते। तो क्लाइंट से राडो दे चाहे कुछ भी दे, आप सैंपल बदल, एक तरीके से सैंपल बदलते हैं हम, तोड़ है हमारे पास। दोबारा डालोगे सेम चीज तो भी बदल, सैंपल सेम आएंगे। आप इंफॉर्मेशन सेम दे रहे हो तो आउटपुट सेम रहेगा ना। हम इंफॉर्मेशन ही बदल देते हैं थोड़ी सी, क्लाइंट को कहते हैं जीरो एंट्री डाल दे थोड़ी सी। <laughs> जीरो एंट्री समझते हो ना, क्लाइंट से एक दो जीरो एंट्री डलवा लेते हैं, कुछ डुप्लीकेट ट्रांजैक्शन डलवा देते हैं। मैं कहता हूँ बाद में ठीक करते रहना, फिलहाल डेटा चेंज करिए थोड़ा सा, और डेटा ऐसे चेंज करके कोई फ्रॉड भी ना हो, क्या हो, एरर।
कोई नंबर पे कोई इंपैक्ट ना आए, बट चेंज कर दे डेटा को, चाहे तू 20 एंट्री डाल दे, प्रोविजन डाल दे, कुछ भी डाल दे, जो करना है कर ले, बाद में देखते रहेंगे, मेरा Audit स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि फ्रॉड तो नहीं कर रहा ना, बट राडो घड़ी तो चाहिए फिर। तो एक होता है बेटा स्टैटिस्टिकल सैंपलिंग, उसकी एडवांटेजेस पढ़ के जाना, ठीक है। क्या है जी इसकी सबसे अच्छी एडवांटेज क्या है कि अगर मान लो आपका एरिया बढ़ रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रहा है, तो सैंपल भी बढ़ेगा, लेकिन उतना नहीं बढ़ेगा जितना पॉपुलेशन बढ़ रहा है, वो बेस्ट सैंपल ही निकाल के देगा आपको। तो पहला क्या कहता है, द अमाउंट ऑफ टेस्टिंग, जितना मुझे टेस्ट करना है, sample size does not increase in the proportion to the increase in sample size of the area. आपका जो पूरा एरिया अगर बढ़ रहा है उससे मेरा साइज इंक्रीज उतना नहीं होगा। The sample selection is more objective and thereby more defensible. Court में जाके कहीं पे भी जाके मैं प्रूव कर सकता हूं कि मैंने मेरी सैंपलिंग सही तरीके से की है। The method provide a means of estimating the minimum sample size associated with the specific risk. हम सॉफ्टवेयर वगैरह के अंदर ना एक मिनिमम सैंपल भी डालते हैं, याद है आप लोगों को बेटा, क्लास वाले बच्चों को, एक हम मिनिमम सैंपल भी डाल देते हैं, भाई सॉफ्टवेयर तेरे को जो देना है मुझे नहीं पता, बट मुझे मिनिमम इतने सैंपल तो चाहिए ही चाहिए। इसके बेस पे हम प्रोजेक्शन बहुत अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि मैंने एक स्टैटिस्टिकल तरीके से निकाला है और बहुत बड़े डेटा को भी हम अच्छे से एग्जामिनेशन कर सकते हैं, मीनिंगफुल चीजें निकाल सकते हैं। तो ये आप देख लेना। नॉन स्टैटिस्टिकल के अंदर बेटा ये हो गया कि आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस और जजमेंट से सैंपल निकाल रहे हो। आज के दिन चलेगा क्या? नो, ये नहीं चलेगा, पेपर में आ सकता है। देखो रियल मैं, मेरी भी एनर्जी है ना एक जगह पे आके लूज हो जाती है जब मैं कुछ ऐसा पढ़ाता हूं जो रियल लाइफ के लिए रेलेवेंट, ये ऐसी चीजें जो प्योर थ्योरी है, नॉन जजमेंटल सैंपलिंग आज आप रियल लाइफ में कभी भी नहीं देखोगे। जजमेंटल सैंपलिंग एक एरिया में लगती है बस, टीओसी पे, क्योंकि टीओसी में हम टूल यूज नहीं करते। क्योंकि टीओसी में क्यों टूल यूज नहीं करते, रीजन भी बता देता हूं। आप बता सकते हो, कोई भी स्टूडेंट जो मेरी क्लास से नहीं है बता सकता है, मतलब रेगुलर बेस से नहीं है बेटा, कोई बता सकता है टीओसी के केस में मैं टूल यूज क्यों नहीं करता? कोई भी नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है, आपको टीओसी भी तो हंड्रेड परसेंट डेटा की करनी देखनी होती है ना यार, लिमिटेड का है। एब्सोल्युटली राइट भाई, कंट्रोल मेरा वैल्यू से नहीं डिफाइन होता, कंट्रोल इज कंट्रोल, चाहे एक रुपए का हो चाहे एक लाख का ट्रांजेक्शन हो, कंट्रोल तो लगेगा ही। इसलिए जब मेरे लिए अमाउंट ही मैटर नहीं करती तो मैं टूल क्यों यूज करूं? कोई भी मैं पच्चीस ट्रांजेक्शन ले सकता हूं, क्योंकि अमाउंट का कोई लेना देना नहीं है। बहुत बढ़िया बेटा, क्या नाम है आपका? सत्यम के लिए तालियां बजाएंगे सभी स्टूडेंट। <clears throat> एक आपका कंसेप्ट आया था, ये मई बाईस में आ गया, पेपर में नहीं आया, ये मैंने चैप्टर फोर में आपको करवा दिया है, sampling versus traditional method of auditing. Sampling मतलब आज का जो हम Audit करते हैं वो सैंपल बेसिस पे करते हैं। सैंपल कैसे निकालते हैं? रोमम और कंट्रोल मटेरियलिटी। पहले कैसे करते थे? हंड्रेड परसेंट, तो आज हम कंट्रोल बेस्ड टेस्टिंग करते हैं। ये ऑलरेडी मई बाईस के पेपर में आ गया है, ठीक है ना। आज हम कंट्रोल बेस्ड टेस्टिंग करते हैं, कम चेकिंग करते हैं, कंफर्ट पहले से चैप्टर फोर में डिस्कशन किया था ना इसका, याद है?
याद है या ऐसे ही? लो जी, अब आखिरी कंसेप्ट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वो भी देखिएगा। रैंडम सैंपलिंग, एक होता है सिंपल रैंडम, एक होता है स्ट्रैटिफाइड रैंडम। सिंपल रैंडम आपने कंप्यूटर पे कभी है ना, आज घर जाओ तो कंप्यूटर में डालना रैंडम नंबर सैंपल, तो कंप्यूटर दो कॉलम ले आएगा, आपसे नंबर ऑफ सैंपल पूछेगा और सीरीज पूछेगा, ओके कर देना, उतने ही कोई भी रैंडमली आपको ट्रांजैक्शन सीरियल नंबर निकाल के दे देगा, पांच, पंद्रह, पच्चीस, तीस, मतलब उसके हिसाब से वो क्या है, सैंपल है। थोड़ा स्लो दोबारा बताऊं, रैंडम नंबर मतलब आपने रैंडमली एक लाख ट्रांजैक्शन है, एक हजार ट्रांजैक्शन है, कंप्यूटर को बता दिया एक से एक हजार ट्रांजैक्शन है, मुझे दस चाहिए। आपने दस नंबर ऑफ सैंपल कितना डाला, टेन, ओके कर दिया, वो कोई भी दस आपको निकाल के दे देगा सिंपल रैंडम में। एक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस कंसेप्ट के लिए मैं रुका था, अदरवाइज चैप्टर मेरा फिनिश था ये। I know आप लोगों को ब्रेक चाहिए। स्ट्रैटिफाइड सैंपलिंग, स्ट्रैटिफिकेशन, स्टाटा, आपने अलग अलग नाम से सुना होगा। कितने बच्चों को पता है कंसेप्ट? <clears throat> मैक्सिमम को नहीं पता। लो जी, स्ट्रैटिफिकेशन क्या है, प्लीज ध्यान से सुनो, अगर नहीं पता तो ध्यान से सुनो, एग्जाम में चार नंबर का देखने को मिल सकता है। स्ट्रैटिफिकेशन के अंदर क्या होता है, मान लीजिए मैं रिवेन्यू का Audit कर रहा हूं, ठीक है, मैं रिवेन्यू का Audit कर रहा हूं, रिवेन्यू के अंदर पांच लाख ट्रांजेक्शन है, पांच लाख ट्रांजेक्शन को एक साथ इवेल्युएट करना इज रियली डिफिकल्ट। मान लो कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, मैं क्या चाहता हूं यार, इन पांच लाख को ना मैं ग्रुप में डिवाइड कर दूं, अलग अलग ग्रुप में डिवाइड कर दूं। जैसे कि भाई मैं सेल करता हूं, India के चार अलग अलग रीजन है, चार अलग अलग रीजन में करता हूं, रीजन वाइज डिवाइड कर लो, पहला तरीका। दूसरा, पांच लाख ट्रांजेक्शन रीजन वाइज नहीं, अमाउंट वाइज डिवाइड कर दो कि भाई ऐसी सेल ट्रांजेक्शन जो एक रुपए से पचास हजार तक की उन सबको अलग कर लो, ऐसी जो पचास हजार से पांच लाख है उन्हें अलग कर लो, पांच लाख से दस लाख अलग कर लो, और मोर देन टेन लाख अलग कर लो, ग्रुप बना लिया। मतलब मैं किसी एक करेक्टरिस्टिक्स के बेस पे, किसी भी एक नेचर के बेस पे ट्रांजेक्शन को क्या कर लेता हूं बेटा, अलग अलग ब्लॉक में डिवाइड कर लेता हूं, अलग अलग ग्रुप में बांट लेता हूं। क्या मैंने ऐसा किया क्या, एक लाख ट्रांजेक्शन थी भैया, एक लाख को एक काम करो, शुरू के पच्चीस हजार को एक में डाल दो, पच्चीस, बैलेंस पच्चीस को एक में, बैलेंस पच्चीस को एक में, बैलेंस पच्चीस, क्या मैंने ये किया? नहीं, दिस इज ब्लॉक। क्योंकि यहां पे हो सकता है एक हजार रुपए वाली ट्रांजेक्शन पहले ब्लॉक में भी आ रही हो, दूसरे में भी आ रही हो। स्ट्रैटिफिकेशन में हमने किसी एक स्पेसिफिक बेंचमार्क लिया है, आप समझ लीजिए, उसके बेस पे मैंने सिलेक्शन किया है। तो अगर एक ब्लॉक में कोई ट्रांजेक्शन आ रही है फिर वो बाकी तीन में नहीं आएगी।
तो स्टार्टिफिकेशन में मान लो मैंने अमाउंट बेस पे या किसी भी बेस पे ट्रांजेक्शन को डिवाइड कर दिया, चार ब्लॉक, छह ब्लॉक, दस ब्लॉक आपने बना लिए। अब ये ब्लॉक बन गया क्योंकि अब एक स्टार्टा के अंदर, एक ग्रुप के अंदर सेम नेचर की ट्रांजेक्शन आ रही है। अब आप ऑडिटर बताओ, क्या हर ग्रुप से सैंपल लेना पड़ेगा या एक आध को छोड़ दें? सबसे पहली बात तो सर हमारा देखो सैंपलिंग का एक जनरल रूल होता है जो आपने टेंथ में भी पढ़ा होगा कि सैंपलिंग का मतलब होता है we should select sample in such a way that the every unit should have a chance of. अगर मैंने एक भी ग्रुप छोड़ दिया तो मतलब ऐसी कुछ ट्रांजेक्शन है जो मेरे सैंपल में, आप ये जरूर बोल सकते हो सर कि सिंस पहले वाले के अंदर बिलो फिफ्टी थाउजेंड ट्रांजेक्शन है, मेरे लिए वो ट्रांजेक्शन इतना मटेरियल, मेरे लिए हाई वैल्यू ज्यादा है तो मैं हाई वैल्यू को ज्यादा चेक करूंगा, उसको मैं करना वो भी पड़ेगा, हाँ या ना? तो अपन सभी ग्रुप से सभी स्टार्टा से सैंपल निकालेंगे। अब आती है मिसस्टेटमेंट। अभी अपन आगे चल रहे हैं, हमने चेकिंग की, फिर क्या मिली? मिसस्टेटमेंट। अब मैंने मिसस्टेटमेंट मान लो मेरे को एक चार स्टार्टा है, one two three four, fourth strata से ग्रुप से एक मिसस्टेटमेंट मिली, फर्स्ट में भी कुछ मिली, बाकी दो में नहीं थी मान लो। अब मैं फर्स्ट और फोर्थ की मिसस्टेटमेंट को टोटल करके फिर प्रोजेक्ट करूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, या फोर्थ स्टार्टा की मिसस्टेटमेंट से फोर्थ ग्रुप पे प्रोजेक्शन करूं, वन से वन पे करूं और फिर टोटल करूं? सेकेंड वन ना कि भैया जो स्टार्टा आपने निकाला है ना उसकी मिसस्टेटमेंट से उस ग्रुप को प्रोजेक्ट करो, ऐसे सबको प्रोजेक्ट कर लो और आखिरी में क्या कर लो, कंबाइन कर लो, then look at the final result कि अब आपने रीजनेबल एश्योरेंस लिया या नहीं लिया। ये कब बोलेंगे रीजनेबल एश्योरेंस लिया नहीं लिया? जब प्रोजेक्टेड मिसस्टेटमेंट मेरे एक्सपेक्टेड से, मेरे डिजायर से, मेरे एक्चुअल से कम हो, तभी मैं बोलूंगा रीजनेबल एश्योरेंस लिया। स्टार्टिफिकेशन समझ आया? सेल्फ रीड कर लोगे, बाकी सब फालतू है। हैपेजर्ड मतलब कुछ भी सेलेक्ट कर लो। ब्लॉक जहां पे आप बस डिवाइड कर देते हो कॉन्टिजियस आइटम को, आपने कोई बेस नहीं उठाया, बस 25 25 25 25 डाल दी, फिर आपने सैंपल सेलेक्ट कर लिए। मॉनेटरी यूनिट देखो नाम में ही पता चल रहा है, वैल्यू वेट सिलेक्शन या मॉनेटरी यूनिट। एक इसमें आता है क्या, वैल्यू वेट, एक आता है मॉनेटरी। नाम से ही पता चल रहा है आप मॉनेटरी अमाउंट देख रहे हो कि भाई सारी ट्रांजेक्शन जो 50 लाख से ऊपर वाली है ना वो अलग कर लो, उनको देखेंगे अपन। तो आपने एक वेट उठा लिया, एक वैल्यू ले ली। एक होता है सिस्टमेटिक सैंपलिंग या फिर इसको बोलते हैं इंटरवल सैंपलिंग, ये हमारा सॉफ्टवेयर भी लगाता है। इसमें क्या होता है, आपके पास एक लाख ट्रांजेक्शन है ना, आप कहते हो कि भैया एक काम करो, पहली रैंडमली तू एक अच्छा नंबर बता, आप कहते हो सेवन, आप आ गए सेवन पे, चलो सेवन। अब बेटा तू कोई नंबर बोल, आप कहते हो सर ट्वेंटी, ठीक है सेवन पे खड़ा हूं, एवरी ट्वेंटी आइटम पे अपन क्या करेंगे, जंप करेंगे। क्या करेंगे बेटा, सेवन पे खड़े हो गए हर ट्वेंटी आइटम पे, और वो क्या हो गए हमारे सैंपल, घंटा सैंपल। ठीक है, ये था हमारा चैप्टर सैंपलिंग। चैप्टर को फ्लिप कर लो एक बार शुरू से लेके आखिरी तक। If you have any question please ask me, and this is the time for break. अब आपका पंद्रह मिनट का ब्रेक, और अब मुझे भी कुछ चाहिए, चलो कुछ मतलब खाने के लिए। तुम ना यार।